देखिए, सुशील मोदी जी नींद में हैं, उनको जागने की ज़रूरत है कि प्रदेश में शिक्षा व्यवस्था को सुधारने का काम किया जा रहा है। ऐसे ही शिक्षक जो हैं, जो नेता बन के घूम रहे थे, जो अपने कार्य को नहीं कर रहे थे, सुशील मोदी शिक्षा विरोधी हैं। वो नहीं चाहते हैं कि बिहार के युवा शिक्षित हों।
नमस्कार, मेरा नाम सदन जी और आप देख रहे हैं ek news24 और हमारे साथ बातचीत करने के लिए जदयू के प्रदेश प्रवक्ता अनुप्रिया जी हैं। राज्यसभा सदस्य सुशील मोदी ने कहा कि मुख्यमंत्री के इशारे पर शिक्षा विभाग के द्वारा लगातार ऐसे एडवाइजरी जारी किया जा रहा है जैसे स्कूली स्कूली शिक्षक ही नहीं बल्कि विश्वविद्यालय के भी जो शिक्षक हैं वो उनको अपमानित किया जा रहा है।
देखिए, सुशील मोदी जी मुझे लगता है कि सोए सोए से रह रहे हैं, नींद में हैं, उनको जागने की ज़रूरत है। और जिस तरह की वो राजनीति कर रहे हैं, उनको बिहार में शायद नहीं पता है कि बिहार एक पहला राज्य है, ऐसी प्रदेश है जिसने पूरे देश में एक लाख पच्चीस हजार शिक्षकों की बहाली एक साथ की थी। और कह रहे हैं कि शिक्षकों के अधिकारों का हनन हो रहा है। मैं कहती हूँ कि शिक्षा विभाग का काम यह है कि हमारे प्रदेश के नौनिहालों का भविष्य सुदृढ़ हो, हमारे प्रदेश के नौनिहाल शिक्षित हों, जिससे प्रदेश में शिक्षा व्यवस्था अच्छी बने रहे और यहाँ के युवा जो हैं अपने भविष्य को बना सकें। तो उन्होंने अगर जो बातें कही के के पाठक जी को लेकर के, के के पाठक जी के कार्यों को अगर आप देखेंगे, बिहार में आप घूम आइए सुशील मोदी जी, और यही बात जो आप अपने Twitter हैंडल से कहते हैं, जो आप मीडियाओं को बुलाकर कहते हैं, आप घूमिए प्रदेश में और प्रदेश की जनता से मिलिए, किस तरह से प्रदेश की जनता के के पाठक जी का सम्मान कर रही है। और माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश पे मैं कहूँगी कि प्रदेश में शिक्षा व्यवस्था को सुधारने का काम किया जा रहा है।
जी। शिक्षा विभाग के तानाशाही रवैये से अब शिक्षक को प्रदर्शन करने और धरना प्रदर्शन पर बैठने के अलावा अब कोई उपाय नहीं बचा है, ये उनका वक्तव्य है।
देखिए, के के पाठक जी के आप अगर आदेश की बात करें, मैं आपको आदेश बता दूं, यही था कि शिक्षक संघ का निर्माण नहीं होगा, शिक्षक धरना नहीं देंगे और शिक्षक को जो बातें कहनी होगी, जो उनको लगता है कि जो उनके कार्यस्थल पर समस्याएं, उनको डायरेक्ट उस विभाग को सूचित करना होगा। देखिए, शिक्षक हमारे लिए जो गुरु होते हैं, हमने कहा कि गुरु गोविंद खरा काके लागू पाओ, है ना। गुरु को पहले हम लोग प्रेफरेंस देते हैं और गुरु जो होते हैं वो वही हमारे ज्ञान मार्गदर्शन करने के माध्यम होते हैं। तो गुरु का कार्य होता है पढ़ाना। और मैं अगर मैं संवैधानिक रूप से बताऊं, कहीं पे भी संविधान में शिक्षक संघ का निर्माण करने की अनुमति नहीं है। आप शिक्षक बने हैं, आपका काम है शिक्षा देना। लेकिन जो कई ऐसे शिक्षक हैं जो छात्र, जैसे छात्र नेता होते हैं, वैसे शिक्षक नेता बन कर करके अपने आप को शिक्षा का, शिक्षक के मुखिया बन करके वो शिक्षा देने नहीं जाते हैं। आपने इस आदेश के पहले एक कार्रवाई भी देखी होगी जहां कई शिक्षकों को निलंबित किया गया है, जो अपने कार्यस्थल पे एक एक साल से छः छः महीने से नहीं जा रहे थे, उनको निलंबित किया गया है। ऐसे ही शिक्षक थे, ऐसे ही शिक्षक जो हैं, जो नेता बन के घूम रहे थे, जो अपने कार्य को नहीं कर रहे थे, उनका प्रमुख कार्य है, उनको शपथ दिया जाता है कि हम शिक्षा देंगे।
और जो संवैधानिक नहीं है उस पर मांग करना या उस पर सहमति जताना, ये इसके साथ में खड़े होने वाले लोगों को मैं कहती हूँ वो शिक्षा विरोधी हैं। सुशील मोदी शिक्षा विरोधी हैं। वो नहीं चाहते हैं कि बिहार के युवा शिक्षित हों, वो नहीं चाहते हैं कि बिहार में स्कूलों में शिक्षक समय पर पहुँचे, वो चाहते हैं कि बिहार के बच्चे जो है वैसे ही भटकते रहें। तो के के पाठक जी की जो कार्रवाई है वो न्याय संगत है और न्याय के साथ में विकास की जो हमारी मंशा है उस पर वो खरे उतर रहे हैं और सरकार का यही मानना है कि सभी का विकास होना चाहिए।
आप सुन रहे थे जदयू के प्रदेश प्रवक्ता अनुप्रिया जी को। इन्होंने साफ तौर पर कहा जो आदेश जारी किया गया है कि शिक्षक अब धरना प्रदर्शन और संघ नहीं बना पाएंगे, तो इन्होंने कहा कि संवैधानिक अधिकार बिल्कुल भी नहीं है संघ बनाने का। वो लोग शपथ लेते हैं कि हम लोग शिक्षा के अलावा कुछ नहीं करेंगे, तो राजनीतिक वो लोग करते हैं, इसलिए उन्हें कोई अधिकार नहीं है, उन्हें पढ़ाना होगा। इसी तरह के तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए ek news24 पर। मेरे सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदनजी पटना।